हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE, madhyapradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश के वीकली करंट अफेयर के बारे में, जिसमें हम चर्चा करेंगे 1 से 10 जून के करंट अफेयर के बारे में। दोस्तों ये वीडियो आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, यानी ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम 40 प्लस questions के बारे में बात करेंगे। दोस्तों ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है, जिसमें आप कंफर्टेबल हो उसमें वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सामाजिक दूरी बनाए रखने गूगल द्वारा कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो ये है सोडोर। सोडोर ऐप गूगल के द्वारा लॉन्च किया गया है। ये है सामाजिक दूरी, सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one nation one ration card कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में लागू किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है टोटल 20 केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों में one nation one ration card लागू किया गया है। यानी जो भी गरीबी रेखा से नीचे वाले व्यक्ति हैं वह किसी भी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में जाकर राशन खरीद सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, खेलो इंडिया ई पाठशाला की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा खेलो इंडिया ई पाठशाला की शुरुआत की गई है। दोस्तों इसमें 21 खेलों को ऑनलाइन सत्र युवा एथलीट के लिए जो ट्रेनिंग नहीं ले पा रहे हैं उनके लिए ई पाठशाला लागू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडीबी द्वारा सड़क निर्माण परियोजनाओं के लिए किस राज्य को 177 मिलियन डॉलर का ऋण प्रदान किया गया है? Which state has provided 177 million dollar loan by ADB for road projects? तो इसका सही ऑप्शन है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य को एडीबी के द्वारा 177 मिलियन डॉलर का ऋण दिया गया है। दोस्तों बात आई है एडीबी की, तो आपको इसके बारे में बता दें, एडीबी का full form Asian development bank होता है, यानी एशियाई विकास बैंक होता है। इसका गठन 19 दिसंबर 1966 में किया गया था, यानी 19 दिसंबर 1966 में हुआ था। मुख्यालय मनीला फिलीपींस में है और इसके मेंबर कंट्री हैं 68, यानी 68 मेंबर कंट्री हैं। और इसके जो अध्यक्ष, यहाँ पर दोस्तों अध्यक्ष है, इसके जो अध्यक्ष है वह मुत्सुगु असाकावा है, जो 17 जनवरी 2020 से इसके अध्यक्ष बने हैं। तो इतना आपको एडीबी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया में पहली बार किस निजी कंपनी द्वारा अंतरिक्ष यान में यात्री भेजे गए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है स्पेस एक्स। दुनिया में पहली बार स्पेस एक्स नाम की कंपनी के द्वारा अंतरिक्ष यान में यात्री भेजे गए हैं। दोस्तों बात आई है स्पेस एक्स की, तो आपको बता दें इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वह हैं एलोन मस्क। बात करते हैं स्पेस एक्स की स्थापना कब हुई थी, तो 6 मई 2002 को इसकी स्थापना हुई थी। संस्थापक भी एलोन मस्क है और इसके अब हाल ही में जो डीजी हैं वह भी एलोन मस्क ही है और इसका क-, कैलिफोर्निया में मुख्यालय है। तो इतना आपको स्पेस एक्स के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है? When is world milk day celebrated? तो 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है। 2020 में इसकी थीम है anniversary of world milk day, ये 2020 में इसकी थीम है। दोस्तों आपको बता दें वर्ल्ड मिल्क डे की स्थापना एफ ए ओ के द्वारा की गई थी। एफ ए ओ का फुल फॉर्म होता है food agriculture organisation. Next question है, प्रसिद्ध वाजिद खान का हाल ही में निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये जाने पहचाने म्यूजिशियन यानी संगीतकार थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। सलमान खान की बहुत सी मूवी ने इनने अपना संगीत दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार द्वारा विदेशों में भारतीयों को वापस लाने कौन सा मिशन चलाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है समुद्र सेतु और वंदे भारत मिशन। इन दोनों मिशन को केंद्र सरकार के द्वारा कोरोना के दौरान विदेशों से भारतीयों को वापस लाने के लिए ये मिशन चलाए गए हैं। इनका आपको नाम याद रखना है, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, हाल ही में महाराष्ट्र में आए साइक्लोन का नाम क्या है? तो महाराष्ट्र में आए साइक्लोन का नाम नासर्ग है। दोस्तों आपको इसके बारे में याद रखना है, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। महाराष्ट्र में आए साइक्लोन का नाम है नासर्ग और हाल ही में जो पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में आया था उसका नाम था अम्फान। आपको एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें, महाराष्ट्र अरब सागर में स्थित है और जो बे ऑफ बंगाल में आया था वह है अम्फान। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। दोस्तों इसके अलावा आपको बता दें नासर्ग ये नाम किसने दिया है? तो नासर्ग साइक्लोन का नाम बांग्लादेश के द्वारा दिया गया है और हाल ही में आया था जो अम्फान उसका नाम थाईलैंड के द्वारा दिया गया था। इससे पहले दोस्तों महाराष्ट्र में फान और वायु नाम की भी साइक्लोन आ चुके हैं और हाल ही में 2020 में आया साइक्लोन का नाम है नासर्ग। तो इतना आपको इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उद्योग मंडल की कौन सी बैठक में प्रधानमंत्री ने हिस्सा लिया है? तो उद्योग मंडल की 125वीं बैठक में प्रधानमंत्री जी ने ऑनलाइन हिस्सा लिया है। दोस्तों आपको बता दें इस बैठक में प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा पाँच फॉर्मूले दिए गए हैं, वो कौन-कौन से हैं ये भी आपको याद रखने हैं। तो पहला अन्य फॉर्मूला दिया है intent, emulation, investment, infrastructure, innovation. ये पाँच पॉइंट दिए हैं प्रधानमंत्री मोदी के जी के द्वारा उद्योग मंडल की बैठक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी सेवन की कौन सी बैठक का आयोजन किया जाना था जो हाल ही में स्थगित की गई है? तो जी सेवन की छियालीसवीं बैठक का आयोजन किया जाना था जो हाल ही में स्थगित की गई है। दोस्तों आपको बता दें जी सेवन के बारे में, तो चलिए मैप में आपको जी सेवन कंट्री के बारे में बता दें। तो आपको देख पा रहे होंगे जी सेवन में Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom यानी यूके और यूनाइटेड स्टेट यानी यूएसए, ये सात कंट्री हैं। लेकिन दोस्तों इसकी स्थगित जो बैठक है वह स्थगित इसलिए की गई है क्योंकि इसमें हाल ही में भारत, रूस, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया इन चार देशों को शामिल किया जाना है, इसलिए 2020 की छियालीसवीं बैठक हाल ही में स्थगित की गई है, लेकिन ये बैठक सितंबर अक्टूबर में आयोजित की जाएगी। तो आपको इसके बारे में याद रखना है। और ये सात कंट्री हैं जी सेवन की, इसका अगर भारत और ये चार कंट्री शामिल हो जाती हैं तो इसका नाम बदलकर जी इलेवन कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने डब्ल्यू एच ओ में पूरी तरह से संबंध खत्म किए हैं? तो ये है यूएसए। यूएसए ने हाल ही में डब्ल्यू एच ओ से अपने पूरे संबंध खत्म किए हैं। बात आई है यूएसए की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। दोस्तों आप मैप में देख पा रहे होंगे ये है यूएसए। यूएसए की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। यूएसए के राष्ट्रपति हैं डोनाल्ड ट्रंप। यहाँ की मुद्रा है यूएस डॉलर। तो इतना आपको यूएसए के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक तीन जून को विश्व साइकिल दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दो दशमलव एक छह मीटर का धनिया का पौधा उगाकर Guinness book of world record में नाम दर्ज किया है, ये कौन है? तो गोपाल उप्रेती। इन्होंने धनिया का पौधा उगाकर, जिसकी हाइट थी दो दशमलव एक छह मीटर, यह उगाकर Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज किया है। दोस्तों गोपाल उप्रेती उत्तराखंड के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, हाल ही में जनक कुमार जैन को किस संभाग का कमिश्नर बनाया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है सागर संभाग। Recently Janak Kumar Jain has been made of commissioner of which division? इसका सही ऑप्शन है सागर डिवीजन। ये दोस्तों 2001 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। अब बात आई है सागर संभाग की, तो आपको मैप में इसकी लोकेशन के बारे में बता दें। दोस्तों मैप में मैं जो ड्रॉ कर रहा हूं यहाँ पर सागर डिवीजन है, यानी सागर संभाग है। तो ये आप जो देख पा रहे होंगे ये पूरा सागर संभाग है। अब आपको इसके जो जो जिले हैं उनके बारे में भी बता दें तो सागर एक जिला है, दमोह एक जिला है सागर संभाग का, सागर संभाग का एक जिला है पन्ना, छतरपुर और टीकमगढ़। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक और जो यहाँ पे एक और जिला बनाया गया है नया, जो मध्य प्रदेश का बावनवा नया जिला है जिसका नाम है निमाड़ी, ये भी सागर संभाग का ही एक जिला है। तो कुल छह जिले आते हैं सागर संभाग में। तो दोस्तों इतना आपको सागर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने डिश टीवी के चौबीस दशमलव एक नौ प्रतिशत का अधिग्रहण किया है? तो ये है यस बैंक। यस बैंक ने डिश टीवी से चौबीस दशमलव एक नौ प्रतिशत का अधिग्रहण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, M L S A Bharat और किस देश के बीच का समझौता किया गया है? तो ये इसका सही ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच एम एल एस ए एक समझौता किया गया है। अब ये एम एल एस ए क्या है, इसकी फुल फॉर्म आपको बता दें तो म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट, ये इस नाम का एक समझौता भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच किया गया है। दोस्तों इसमें जो भारत की, अ, इंडियन ओशियन है इसमें ऑस्ट्रेलिया आ जा सकता है और जो ऑस्ट्रेलिया में जो ओशियन है यहाँ पर भारत आ जा सकता है, दोनों नेवल एक्सरसाइज करेंगे, तो इसलिए यह समझौता किया गया है। बात आई है ऑस्ट्रेलिया की, तो आपको मैप में इसके बारे में दोस्तों, मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। यहाँ की जो मोनार्च या सम्राट है वह एलिजाबेथ द्वितीय है। गवर्नर हैं डेविड हर्ले और प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। तो इतना आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बाफ्टा का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो कृष्णेंदु मजुदाम मजूमदार को बाफ्टा का नया अध्यक्ष बनाया गया है। दोस्तों, ये बाफ्टा क्या है तो आपको इसका फुल फॉर्म बता दें। तो बाफ्टा का फुल फॉर्म होता है British Academy of Film and Television. तो इसके हाल ही में अध्यक्ष बनाए गए हैं कृष्णेंदु मजूमदार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य को पूल टेस्टिंग की अनुमति मिली है? तो हमारे मध्य प्रदेश को पूल टेस्टिंग की अनुमति मिली है। दोस्तों, एक साथ पांच पांच सैंपल चेक किए जाएंगे। आपको बता दें, एक सैंपल की जांच करने की फीस पैंतालीस सौ रुपए लगभग आंकी गई है, इसलिए पूल टेस्टिंग करने की अनुमति मध्य प्रदेश सरकार ने ली है केंद्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएनएडीपी की goodwill ambassador to the poor हाल ही में किसे बनाया गया है? तो एम नेत्रा को यूएनएडीपी की goodwill ambassador to the poor बनाया गया है। दोस्तों, लॉकडाउन के दौरान इन्होंने अपने पिता से कहकर बचत के आठ लाख रुपए गरीबों में दान किए थे, जिस कारण इन्हें यूएनडीपी का गुडविल एम्बेसडर चुना गया है। आपको बता दें, ये तमिलनाडु की रहने वाली हैं और इनके पिता सैलून चलाने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में लॉकडाउन के दौरान करीब कितने मजदूर वापस आए हैं? तो करीब चौदह लाख मजदूर मध्य प्रदेश में वापस आए हैं। दोस्तों, सबसे ज्यादा गुजरात राज्य से मजदूर मध्य प्रदेश में वापस आए हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। अभी भी दोस्तों मजदूर वापस आ रहे हैं, लेकिन ये एक आंकड़े के अनुसार चौदह लाख से ज्यादा लोग मध्य प्रदेश में लॉकडाउन के दौरान आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बिलियन डॉलर की कमाई करने वाले दुनिया के पहले फुटबॉलर कौन बने हैं? तो रोनाल्डो एक बिलियन डॉलर की कमाई करने वाले दुनिया के पहले फुटबॉलर बने हैं। दोस्तों, इनकी कुल कमाई 105 बिलियन डॉलर हो गई है, यानी अगर 2019 में देखा जाए रुपयों में तो सात सौ चौरानवे करोड़ रुपए रोनाल्डो की एक साल की कमाई है। दोस्तों, इसी के साथ ये बिलियनियर बनने वाले पहले फुटबॉलर बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, इस बार जो आयोजक देश था वह कोलंबिया था और इस बार इसकी जो थीम रखी गई थी वह सेलिब्रेट बायोडायवर्सिटी, विश्व पर्यावरण दिवस की थीम रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू ई एफ की यूनिक डोमेन समिट किस वर्ष आयोजित की जाएगी? तो जनवरी 2021 में डब्ल्यू ई एफ की यूनिक ट्विन समिट का आयोजन किया जाएगा। बात आई है डब्ल्यू ई एफ की तो आपको इसके बारे में बता।
डब्ल्यूईएफ का full form world economic forum होता है। इसकी स्थापना 1971 यानी 1971 में की गई थी। हेडक्वार्टर कोलोनी स्विट्जरलैंड में है और इसकी जो हेड है वह क्लाउस श्वाब है। दोस्तों आपको बता दें डब्ल्यूईएफ जो जो भी रिपोर्ट जारी करता है उनके बारे में, तो ग्लोबल कॉम्पिटिटिव इंडेक्स ये डब्ल्यूईएफ रिपोर्ट जारी करता है, ग्लोबल आईटी रिपोर्ट भी जारी करता है, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट भी जारी करता है, ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट भी जारी करता है और global travel and tourism report भी डब्ल्यूईएफ ही जारी करता है। तो ये रिपोर्ट्स आपको याद रखनी है। इसके अलावा इसकी स्थापना, इसके बारे में भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल वैक्सीन समिट का मेजबान देश कौन सा है? तो यूके ग्लोबल वैक्सीन समिट का मेजबान देश है। दोस्तों इस अलायंस का नाम गेवी रखा गया है। जो भी वैक्सीन बन रही है कोरोना के खिलाफ, तो उसका जो मेजबान देश है वह यूके है और इस अलायंस का नाम गेवी रखा गया है। बात आई है यूके की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है यूके की। यूके की राजधानी है लंदन। यहाँ की सम्राट है एलिजाबेथ द्वितीय, प्रधानमंत्री है बोरिस जॉनसन और मुद्रा है पाउंड स्टर्लिंग। तो इतना आपको यूनाइटेड किंगडम यानी यूके के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यूटीओ में भारत की ओर से किससे राजदूत बनाया गया है? तो ब्रजेंद्र नवनीत को। ब्रजेंद्र नवनीत को डब्ल्यूटीओ में भारत की ओर से राजदूत बनाया गया है। बात आई है डब्ल्यूटीओ की, तो दोस्तों आपको इसके बारे में बता दें, डब्ल्यूटीओ का full form world trade organisation यानी विश्व व्यापार संगठन होता है। इसका गठन 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे यानी 1 जनवरी 1995 में किया गया था। दोस्तों इससे पहले डब्ल्यूटीओ को गेट के नाम से जाना जाता था। इस जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है और कुल सदस्य देश है एक सौ चौसठ। यहाँ के जो निदेशक हैं यानी डायरेक्टर जनरल हैं वह रॉबर्टो अजेवाडो हैं। तो इतना आपको विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने इमरजेंसी घोषित की है? तो रूस ने इमरजेंसी घोषित की है। दोस्तों ये इमरजेंसी क्यों घोषित की गई है आपको इसके बारे में बता दें। हाल ही में बीस हजार टन डीजल लीक हुआ है अंबरनाया रिवर में, जो रूस में बहती है। इस रिवर में बीस हजार टन डीजल लीक हुआ है, जिस कारण दोस्तों ये पूरी लाल नदी बन गई है। इसलिए इमरजेंसी घोषित की है, क्योंकि अगर कोई भी गतिविधि वहाँ पर हो जाती है या कोई भी उसमें आग लगा देता है तो करीब करीब 10 साल तक यह नदी जलती रहेगी। इतना ऑयल, इतना डीजल इसमें रिसाव हो गया है। बात आई है रूस की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है रूस, दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जो दो महाद्वीप, दो कॉन्टिनेंट में फैला है। रूस की राजधानी है मॉस्को, राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, प्रधानमंत्री हैं मिखाइल मिशुस्तिन और यहाँ की जो मुद्रा है वह रूसी रूबल है। तो इतना आपको रूस या रशिया के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 का E Y world entrepreneur award किसने जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है किरण मजूमदार शॉ ने E Y world entrepreneur award जीता है। दोस्तों आपको बता दें किरण मजूमदार शॉ बायोकॉन लिमिटेड की कार्यकारी चेयरमैन है। अब बात आई है E Y world entrepreneur award की, तो आपको इसके बारे में बता दें इसका full form Ernst Young world entrepreneur award होता है। इसका फॉर्मेशन यानी स्थापना 1986 में की गई थी और यह यूके के द्वारा अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वेद मारवाह का निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये पूर्व राज्यपाल थे। ये तीन राज्यों के राज्यपाल रह चुके हैं। कौन कौन से राज्यों के राज्यपाल रह चुके हैं उनके नाम आपको बता दें तो झारखंड, मणिपुर और मिजोरम, इन तीन राज्यों के राज्यपाल रह चुके हैं। इसके अलावा 1988 से 1990 तक एनएसजी के महानिदेशक भी वेद मारवाह रह चुकी हैं। तो दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। इनका हाल ही में निधन हुआ है, नाम है वेद मारवाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका के बास्केटबॉल खिलाड़ी माइकल जॉर्डन ने नस्लभेद के खिलाफ लड़ाई में कितने रुपए दान दिए हैं? तो सात सौ छप्पन करोड़ रुपए माइकल जॉर्डन, जो अमेरिका के प्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी हैं, इनने नस्ल भेद के खिलाफ लड़ाई में इतने रुपए दान किए हैं। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं अमेरिका में हाल ही में दंगे फसाद हो रहे हैं। जो जॉर्ज फ्लॉयड हैं उनकी मृत्यु हो जाने के कारण वो एक अफ्रीकी अमेरिकन थे। इसी के चलते माइकल जॉर्डन ने नस्ल भेद के खिलाफ लड़ाई में सात सौ छप्पन रुपए करोड़ रुपए दान किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक सात जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम रखी गई फूड सेफ्टी एवरीवन्स बिजनेस। ये विश्व खाद्य दिवस यानी वर्ल्ड फूड सिक्योरिटी डे की थीम रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड पाने वाले भारत के पहले व्यक्ति कौन हैं? तो ये हैं जावेद अख्तर। जावेद अख्तर यह अवार्ड पाने वाले भारत के पहले व्यक्ति हैं। दोस्तों आपको बता दें रिचर्ड डॉकिंस एक महान जीव विज्ञानी थे, इन्हीं के नाम पर यह अवार्ड दिया जाता है। आपको ये और बता दें जावेद अख्तर कौन है? ये महान गीतकार और पाठकथा लेखक हैं। तो इतना आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूँ खरीदी में कौन सा राज्य 2020 में पहले स्थान पर रहा है? तो हमारा मध्य प्रदेश गेहूँ खरीदी में 2020 में पहले स्थान पर रहा है। दोस्तों आपको बता दें करीब एक करोड़ सत्ताईस लाख सड़सठ हजार टन गेहूँ खरीदा गया है मध्य प्रदेश में। वहीं अगर बात करें दूसरे नंबर पर कौन है, तो पंजाब दूसरे नंबर पर पहुँच गया है। मध्य प्रदेश से पहले पंजाब ही पहले स्थान पर था। दोस्तों आपको बता दें जो मध्य प्रदेश में गेहूँ खरीदा गया है वह लगभग 33% है पूरे देश का। 2020 में गेहूँ खरीदने में कुल 74% का इजाफा हुआ है। एक बार फिर आपको बता दें मध्य प्रदेश में खरीदा गया गेहूँ कितना है, तो एक करोड़ सत्ताईस लाख सड़सठ हजार टन गेहूँ खरीदा गया है 2020 में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के मशहूर गायक जिनका हाल ही में निधन हुआ, ये कौन है? तो मुकेश टांक, जिनका हाल ही में निधन हुआ, ये मध्य प्रदेश के एक मशहूर गायक थे और ये मध्य प्रदेश के सागर के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कब विश्व महासागरीय दिवस मनाया गया है? तो 8 जून को विश्व महासागरीय दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में कौन सा देश पहले स्थान पर रहा है? तो डेनमार्क इस प्रदर्शन सूचकांक में पहले स्थान पर रहा है। वहीं बात करें अगर भारत की, तो भारत 2019 में 177वें स्थान पर रहा था, लेकिन 2020 में कुछ रैंकिंग में इजाफा हुआ है और अब हम एक स्थान पर हैं। लेकिन दोस्तों कुल 180 देशों में हम एक स्थान पर हैं, फिर भी हमारी रैंकिंग बहुत खराब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चंबल संभाग का आईजी किसे बनाया गया है? तो मनोज शर्मा को चंबल संभाग का आईजी बनाया गया है। इससे पहले डीजी गुप्ता चंबल संभाग के आईजी थे। अब बात आई है चंबल संभाग की, तो आपको मैप में चंबल संभाग दिखा दें कहां पर है, इसकी लोकेशन। तो आप मैप में देख पा रहे होंगे ये है चंबल। मैं आप पेन सेलेक्ट कर लूं यहां से, ये आप देख पा रहे हो दोस्तों जो ड्रॉ कर रहा हूं ये है चंबल संभाग, मध्य प्रदेश का चंबल संभाग। इसके अलावा दोस्तों ये और भी संभाग है, आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं कि ये कौन-कौन से संभाग है। अगर नहीं आएगा तो मैं अगले वीडियो में इसके बारे में आपको बताऊंगा। जितने भी डिवीजन है उसका मैं अलग से आपको मैप रीडिंग करवाऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य में मजदूर कमीशन बनाया जाएगा? तो हमारे मध्य प्रदेश में मजदूर कमीशन बनाया जाएगा। हाल ही में ऐसा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह के द्वारा किया गया है। दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की मध्य प्रदेश के जून 1 से 10 जून की करंट अफेयर के बारे में। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए गए हैं, वहां से आप हमें फॉलो कर सकते हैं, हमसे जुड़ सकते हैं। अगर इसकी पीडीएफ चाहिए इस वीडियो की तो वो भी आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। इसके अलावा दोस्तों हमें टाइपिस्ट और टीचर्स की जरूरत है तो आप हमें इस आईडी पर मेल कर सकते हैं। जो भी होगा हम इस पर बात करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।